Hello guys, once again welcome back to our channel intraday match SEBI registered. तो आज हम बात करेंगे इजराइल और हमास के बीच में वॉर चल रहा है। आप पीछे इमेज में भी देख रहे हो कि वॉर वाली सिचुएशन, तो क्या वॉर स्टार्ट हो गया, मिसाइल छोड़ दिए एक दूसरे पर। लाइक इजराइल ने जितना भी अगर मेजर इफेक्ट देखा जाए तो इजराइल ने हमास ग्रुप पर पूरा लाइक पूरे तरीके से हावी हो गए हैं वो, और बोला है कि कुछ दिनों में हम लोग पूरा साफ भी कर देंगे। तो ये सब चीज़ें लाइक ग्लोबल टेंशन चल रही हैं, उस वजह से हमारे इक्विटी मार्केट पर, कमोडिटी मार्केट पर या फिर करेंसी मार्केट पर क्या क्या इफेक्ट आने वाला है, वो सब चीज़ें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज। इवन हमारे लाइक कुछ मेजर कंपनीज हैं जिनका इन्वेस्टमेंट है या फिर उन पर इफेक्ट आने वाला, उन उस बारे में भी हम लोग एक बार डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, इजराइल लोकेटेड है मिडिल ईस्ट में लोकेटेड है और हमारे रिलेशंस इजराइल के साथ में काफ़ी अच्छे हैं। अगर हम लोग बात करेंगे कि पास्ट में भी पास्ट में भी हमारे लाइक रिलेशन काफ़ी अच्छे थे। जब इंडिया और कारगिल का वॉर हुआ था उस टाइम पे भी इजराइल ने काफ़ी ज़्यादा हमारी हेल्प की थी in terms of defence troops. और अब हम लोग बात करते हैं कि लाइक आगे का रोड मैप कैसा रहना चाहिए और ये वॉर सिचुएशन से क्या क्या इफेक्ट होते हैं। अगर हम लोग बात करेंगे 2012-13 के आसपास में सीरिया पर अटैक हुआ था, उस टाइम पर भी हमने देखा था कि इक्विटी मार्केट काफ़ी गिरा था और कमोडिटी मार्केट में प्राइसेस, कमोडिटी मार्केट भी इवन गिरे थे उस टाइम पर। फिर यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ था लास्ट टाइम, उस टाइम पे भी इक्विटी मार्केट गिरे थे। और अभी भी अगर हम लोग देख रहे हैं कि ये जो वॉर चल रहा है हमास और इजराइल का, इस टाइम पर भी हम लोग एक शॉर्ट सेलिंग देख रहे हैं या फिर एक करेक्शन देख रहे हैं। तो ये सब करेक्शन में एक चीज़ कॉमन है, करेक्शन आता है, मार्केट्स गिरते हैं और वहाँ पर फ्रेश इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है। अगर मैं आपको अभी भी बोलूँगा, अगर आप लोगों के काफ़ी बड़े इन्वेस्टमेंट्स हैं या फिर आपने कुछ लॉन्ग टर्म का सोच करके रखा है तो पोजीशंस आप लोग वाइंड अप मत कीजिए, पोजीशंस को होल्ड करिए और ऐसे एक अपॉर्चुनिटी समझिए। अगर हमें नीचे कुछ अच्छे स्टॉक्स मिल जाते हैं तो उनमें हम लोग इन्वेस्ट कर सके ताकि प्रॉफिट और मैक्सिमाइज हो सके या फिर हम लोग ऑप्टिमम प्रॉफिट निकाल सके हमारे पोर्टफोलियो से। अब हम बात करेंगे ये जो वॉर सिचुएशन है इससे हम लोगों को कैसे डील करना है, पोर्टफोलियो को कैसे बचाना है। लाइक पोर्टफोलियो को बचाने का सीधा सीधा तरीका है ऑप्शंस, जो कि हम अभी तक ट्रेड करते आए हैं सब लोग। लाइक हमारा हमेशा से नेकेड ऑप्शंस में हमने ट्रेड किया। अगर आपका बड़ा पोर्टफोलियो, आप अपने पोजीशंस हैच करिए। लाइक अगर आपकी कुछ बाइंग पोजीशंस उसके सामने थोड़े बहुत पुट बाय कर लीजिए। तो अभी ये टाइम है कि हम लोग ऑप्शंस का सही इस्तेमाल कर पाएँ। और दूसरी चीज़ है, ये वॉर देखिए, कोई भी लड़ाई है हमारे घर में चल रही है, बाहर चल रही है या फिर किसी कंट्री के बीच में चल रही है या फिर कंट्री और ग्रुप के बीच में चल रहा है, हमेशा होता कॉम्प्रोमाइज़ ही है। हमने ये चीज़ पास्ट में भी देखी है और जब कॉम्प्रोमाइज़ होता है या फिर कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो उस टाइम पर चीज़ें सुधरने लग जाती है और मार्केट एक अच्छा रिकवरी देता है। लाइक लास्ट ईयर की हम बात करेंगे, यूक्रेन और रशिया में जो वॉर चल रहा था वो कहीं ना कहीं जब चीज़ें ठंडी हुई, चीज़ें सही हुई, तो उस टाइम पर मार्केट ने साफ रिकवरी दी। जहाँ लोगों का अगर कोविड में भी हम लोग बात करेंगे, एक एक करोड़ का पोर्टफोलियो तीस तीस चालीस चालीस लाख रुपए पे आ गया था।
बट जिन्होंने पेशेंस रखा, पोजीशंस और फ्रेश बाइंग किया वहाँ पर, तो उनके आज पोर्टफोलियो दो दो ढाई ढाई करोड़ पर भी पहुँच गए। अडानी भी बीच में कितना, तो करेक्शन आता है। देखिए साइंस में बोलते हैं लाइक एक रूल रहता है, every action have equal and opposite reaction. तो वही वाली कहानी है कि ठीक है, अगर कोई रिएक्शन हो रहा है तो उसका लाइक कोई एक्शन हो रहा है तो उसका रिएक्शन हो गई। अब अगर मार्केट गिर रहा है, ये वॉर सिचुएशन है, तो उसका एक्शन हो गई, मार्केट गिरेगा यहाँ से। आने वाले पाँच छः दिनों तक, सात दिनों तक अगर ये चीज़ें चलती रही तो यहाँ से हम लोग पंद्रह सौ दो हज़ार पॉइंट का और करेक्शन देख सकते हैं Banknifty में। और उसके अलावा अगर हम लोग बात करेंगे जो कंपनियां मेजरली अफेक्ट हो रही हैं, तो कंपनियों की हम लोग बात करते हैं। एक बार कुछ हमने एक छोटा सा लाइक रिसर्च करके एक लिस्ट बनाया हुआ है, उसमें सबसे पहले विप्रो की बात करें तो विप्रो का काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है इसराइल के अंदर, तो वो उस पर काफ़ी इफेक्ट आने वाला है। दूसरा हम लोग एल एन टी का, एल एन टी का अगर हम लोग टेक्नोलॉजी लाइक सॉफ्टवेयर ऑफिस वगैरह उधर है, काफ़ी ज़्यादा लाइक सिक्योरिटी सॉल्यूशन है, टेक्नोलॉजी रिलेटेड चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें एल एन टी की उधर हैं, तो उस वजह से इफेक्ट तो आना ही है। अगर देखिए कोई भी एक कंट्री हो, अगर इसराइल पावरफुल है, हमास ग्रुप उतना पावरफुल नहीं है, तो भी इफेक्ट तो आने वाला ही है। अगर क्योंकि उन लोगों का इन्वेस्टमेंट आर्मी में या फिर डिफेंस में इन्वेस्ट करेंगे, वेपन्स में इन्वेस्ट करेंगे, तो पैसा तो खर्च होगा ही, कंट्री का ही पैसा खर्च हो रहा है, इकोनॉमी पर ही इफेक्ट आने वाला है। तो अगर वहाँ पर हमारा कुछ इन्वेस्टमेंट, हमारी कंट्री का कुछ इन्वेस्टमेंट है या फिर कंपनी का इन्वेस्टमेंट है, तो बट ऑब्वियस थोड़ा बहुत तो डिफरेंस आने वाला है या फिर थोड़े बहुत तो इश्यूज क्रिएट होने वाले। तो यहाँ पर एल एन टी में ये सब चीज़ें देखने को मिलेंगी। एस बी आई का भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट है। फिर बात करेंगे सन फार्मा ने वहाँ की कंपनी में लाइक एक मेजर स्टेक लिया है, फिफ्टी परसेंट अराउंड स्टेक उनकी है, तो उस पर भी एक इफेक्ट आने वाला है। अडानी पोर्ट्स का भी उधर seven eighty five million dollars का इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद हम बात करेंगे रिलायंस ने भी लाइक काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट करके रखा है, तो उन चीज़ों के इफेक्ट्स आने वाले हैं। बट हमें डील कैसे करना है, हमें काम रहना है। अगर पोर्टफोलियो देखो जिसको ज़्यादा डर लग रहा है, आप थोड़ी बहुत पीई पोजीशंस बना के अपना पोर्टफोलियो हैच कर लीजिए। और नीचे में हमें अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आप लोग देख रहे हो थोड़े टाइम से हम लोग लाइक कैश पोजीशंस में ट्रेड नहीं कर रहे हैं, तो अब हमें मौका मिलेगा। अगर यहाँ से और नीचे हमें हमारे जो पसंदीदा स्टॉक्स हैं वो मिलेंगे तो हम लोग बाइंग करेंगे। इवन मैं भी थोड़ा बहुत प्लान कर रहा हूँ कि अपना लाइक जो इन्वेस्टमेंट ऐड ऑन करना है वो अपने पोर्टफोलियो में कर सकूं। तो यहाँ पर अगर कुछ सिचुएशन अच्छी रहती है या फिर कुछ अगर अपॉर्चुनिटी लगेगी तो मैं खुद अपना पर्सनल इन्वेस्टमेंट भी करूंगा, और जब भी करूंगा तो आप लोगों को अगर वही स्टॉक आप लोगों को भी बताऊंगा, तो हमारा डिस्क्लेमर भी जरूर रहेगा आप लोगों के साथ में। तो इस वीडियो में हम लोग यहाँ तक ही ख़त्म करते हैं, और अगर आगे हमें कोई अपडेट्स मिलते हैं, लाइक कोई सिचुएशन में कुछ चेंजेज आते हैं, तो हम वीडियो के थ्रू या फिर यूट्यूब लाइव के थ्रू आप लोगों को ज़रूर बताएंगे, जिससे आप लोगों को बेनिफिट्स मिले। और लास्ट में यही बोलूँगा, हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए अपने फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव, कोवर्कर्स से। और अभी हम ये वीडियो यहाँ ख़त्म करते हैं। Thank you.